Hare Krishna, राधे राधे, सभी ठाकुर भक्तों को मेरा प्रणाम। आज के इस video में हम लोग laddugopal जी के लिए ये इस तरीके का हेवी नेकलेस बनाना देखेंगे। तो ये नेकलेस बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुआ है दोस्तों। तो video जो है शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे बुकरम लिया है। बुकरम के ऊपर मैंने गोल्डन कलर का पेस्ट किया है। उसके बाद मैंने जो पहले नेकलेस बनाया था उसको मैं इसके ऊपर रख दूंगा और उसको रख के दोस्तों इसके ऊपर जो है मार्क कर लूँगा। तो सिंपली हमें इसके ऊपर जो है पेंसिल या पेन से मार्क कर लेना है। अगर आपके पास मेजरमेंट नहीं है आप अंदाजे से भी बना सकते हो। फिर इसको बीच में इस तरीके से मोड़ के हम इसको क्या कर देंगे, सीज़र की हेल्प से कट कर देंगे। और कट करने के बाद दोस्तों इसको जो है हम इस तरीके से आप देख सकते हैं हमने कट किया है। गोल्डन कलर हमने इस वजह से लगाया है क्योंकि इस नेकलेस में फिनिशिंग की काफ़ी ज़रूरत होती है, तो इस वजह से मैंने गोल्डन कलर लगाया है। उसके बाद देखिए मैं फैब्रिक ग्लू की हेल्प से अभी मैं यहाँ पे मोती वाली चेन चिपका रहा हूँ। मैं सिर्फ यहाँ पे एक लेयर में इसको चिपका रहा हूँ। उसके बाद में नीचे साइड में थोड़ा सा फैब्रिक ग्लू लगा के मैं यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर शेप में एक स्टोन लगाऊंगा और उसके साइड में थोड़ा सा फेविबॉन्ड लगा के मैं यहाँ पे जरदोसी चिपका दूंगा दोस्तों स्टोन के राउंड में। आप चाहो तो बॉल चेन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आप जरदोसी की जगह बॉल चेन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको फेविबॉन्ड की कोई ज़रूरत नहीं लगेगी इस नेकलेस में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ये चिपका दिया है, एकदम राउंड शेप में जो है इसके साथ मैंने चिपकाया है। अभी यहाँ पे मैं साइड में जो हूँ ग्लू लगा दूंगा और ग्लू लगा के जो है पर्ल चेन चिपकाऊंगा दोस्तों। पर्ल चेन मैंने बाद में इस वजह से चिपकाई क्योंकि मेरा स्टोन जो है वो इसके अंदर अच्छे से प्रॉपरली बैठ जाए, तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों मेरा जो नीचे वाला स्टोन लगाया था उसको भी मैं पर्ल चेन से कवर कर दूंगा। तो इससे जो लुक आएगा दोस्तों, तो इस तरीके से लुक आएगा जैसे कि इसके हमने स्टोन के राउंड में पूरा पर्ल चेन चिपका दिया है। अभी मैं इसको कट कर रहा हूँ। हमें कट इस तरीके से करना है कि नीचे वाला स्टोन जो है वो फिनिशिंग के साथ कट हो जाए और बाजू में जो है थोड़ी स्पेस बचाते हुए कट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें जो है लीफ स्टोन्स वाले जो स्टोन होते हैं लीफ शेप वाले वो चिपकाने हैं। तो कुंदन में ही मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किए है। अगर आपके पास कुंदन में ऐसे स्टोन नहीं है तो आप नॉर्मल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे इससे जो ये कुंदन से जो है बहुत अच्छा लुक आता है, इस वजह से मुझे ये ज्वेलरी काफ़ी पसंद आती है। तो दोनों साइड में जो है मैं एक एक करके जो है स्टोन इस तरीके से चिपकाऊंगा दोस्तों। अभी यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों हमारा ये नेकलेस जो है बेस इसका पूरा कंप्लीट है एक तरीके से, बट अभी हम इसके अंदर धागा वगैरह ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारा नेकलेस का लुक काफ़ी अच्छा है। नीचे साइड में पहले हम क्या करेंगे, एक लटकन वाला मोती लगाएंगे। तो इसको जो है सबसे पहले पीछे साइड में उल्टा कर देंगे। अगर आपके पास अवेलेबल हो लटकन वाला मोती तो आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप मेरी तरह यहाँ पे एक पिन ले ले इस तरीके से। इसको हेड पिन बोला जाता है दोस्तों, जिसके अंदर मोती फंसा फंस जाता है। इसके एक साइड में लॉक होता है और एक साइड में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कट कर देंगे और पकड़ या नेल कटर की हेल्प से इसको राउंड कर देंगे। तो यह जो हमारा थोड़ा सा बचा है उसको मैं क्या कर दूँगा, नेल कटर की हेल्प से यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक साइड से तो इसको राउंड कर दिया है और इसको जो है मैं यहाँ पे सिंपल इससे घुमा दूँगा। तो ऐसे इससे घुमाने से क्या होगा कि ये काफ़ी अच्छे से जो है राउंड शेप ले लेगा। अगर आपके पास ऐसे पकड़ ना हो दोस्तों, तो मेरे पास भी पहले नहीं था, तो मैं नेल कटर से करता था, उससे भी काफ़ी इजीली हो जाता था। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से ये इसका लटकन बना लेना है और इसके साथ में एक और एक पिन आती है दोस्तों, जिसको कि बोलते हैं आई पिन। ये आई पिन होती है, इसको जो है पहले से ही गोल बना हुआ होता है, तो इसको थोड़ा सा खोल के हम इसके अंदर जो है ये लटकन वाला मोती लगा देंगे। तो यह देखिए कुछ इस तरीके से बन जाएगा कि ये लटकता हुआ जो है हमारा लुक आएगा। तो यहाँ पे नेकलेस के ऊपर ग्लू लगा के मैंने इसको जो है सिंपली चिपका दिया है और साथ ही में दोस्तों ये जो मेरे पास में जो धागा था वो भी लगा दिया और ऊपर साइड में एक एक्स्ट्रा वाला जो है कट करके चिपका दिया है। तो एक्स्ट्रा में आप बुकरम ले सकते हैं, उसके ऊपर आप चाहो तो पेंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा नेकलेस चिपक के रेडी है, बट ये अभी तक कंप्लीट नहीं है दोस्तों, क्योंकि अभी मुझे इसको थोड़ी देर के लिए, मतलब कि लगभग आधे घंटे के लिए इसको मुझे किसी भी ऐसी चीज़ के ऊपर, बॉटल हो, गमला हो या फिर पेन पेंसिल, बड़ी मार्कर हो या फिर कोई भी राउंड चीज़, उसके ऊपर हमें इस तरीके से हल्के से बांध के रखना है, जिससे क्या होगा कि हमारा जो नेकलेस है दोस्तों वो शेप ले लेगा ओरिजिनल नेकलेस की, वरना वो ऐसा आ, हार्ड बन जाएगा। तो इससे क्या होगा कि ये अच्छे से ये हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो इसको अभी हम आधे घंटे के बाद दोस्तों इसको खोल देते हैं। इसको खोलने के बाद, क्योंकि मेरा ऊपर साइड में जो है बुकरम कट के, मतलब कि फिनिशिंग के साथ कट नहीं हुआ था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ चाहे तो कटिंग कर सकते हैं या फिर मेरी तरह जो जरदोसी है वो लगा सकते हैं, क्योंकि जरदोसी लगाने से दोस्तों इसमें एक अलग तरीके की फिनिशिंग आती है और इस तरीके से लुक आता है कि आपने ये नेकलेस जो है ख़रीदा हुआ हो। बहुत ही सुंदर ये नेकलेस बनके तैयार है। जिस तरीके से हमारे बड़े बड़े ब्राइडल सेट होते हैं उस हिसाब से ये मैंने बनाया है। तो इसको और थोड़ा देर मैं ऐसे ही रखूँगा, मेरा ये ओवरनाइट रहेगा दोस्तों। तो ये बहुत ही सुंदर से बना है। आप इसके साथ में इसकी मैचिंग इयरिंग्स भी बना सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरा आइडिया पसंद आया होगा। इससे रिलेटेड कोई भी कमेंट्स आप मुझे कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching. Hare Krishna, Radhe Radhe.